नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। राजस्थान बुलेटिन की शुरुआत करेंगे। राजस्थान के करौली में नव संदवार बाइक रैली पर हुए पथराव के बाद अब बिगड़ते हालात के चलते आज रात 12 बजे तक कर्फ्यू लगाया गया था। हालांकि शाम 4 बजे शांति समिति की बैठक के बाद हालातों को देखते हुए कर्फ्यू को लेकर यह फैसला किया जाएगा। इसी बीच आज बोर्ड परीक्षाओं को देखते हुए छात्रों को कर्फ्यू में ढील दी गई है। दरअसल छात्र छात्राएं अपना एडमिट कार्ड दिखाकर परीक्षा केंद्र तक जा सकते हैं। इसी के अलावा सभी सरकारी कार्यालय, कोर्ट और बैंक भी खोल दिए गए हैं, जहां काम करने वाले कर्मचारियों को आईडी कार्ड दिखाकर जाने की अनुमति होगी। जरूरत के मुताबिक पुलिस प्रशासन कर्फ्यू में पास भी जारी कर रहा है और इससे आने जाने वालों को छूट दी जा रही है। राजस्थान बोर्ड परीक्षा के लिए शिक्षा विभाग और प्रशासन की तरफ से विशेष व्यवस्था भी की गई है और परीक्षा केंद्रों के आसपास भी पुलिस सुरक्षा मजबूत की गई। कई इलाकों में दवा, दूध और सब्जी की दुकानें अभी भी बंद है, जहां पर 8 बजे से 10 बजे तक दूध मिलता है और सब्जी की सप्लाई करवाई जा रही है। हालांकि करौली में अभी हालात काबू में है और धारा 144 लागू है, लेकिन इसी बीच पुलिस लगातार इलाके में गश्त कर रही है। तो राजस्थान के बांसवाड़ा शहर में केंद्र सरकार के खिलाफ यूथ कांग्रेस ने जमकर विरोध प्रदर्शन किया है। लगातार बढ़ती महंगाई के खिलाफ आज भी प्रदर्शन किया जा रहा है, जिसमें मोदी सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई। देश में लगातार बढ़ती जा रही महंगाई को लेकर आज राजस्थान के बांसवाड़ा शहर में यूथ कांग्रेस के पदाधिकारियों ने मोदी सरकार के खिलाफ जमकर ये विरोध प्रदर्शन किया है। कांग्रेस कार्यालय से आपको बता दें, कांग्रेस कार्यालय से रैली के रूप में यूथ कांग्रेस अध्यक्ष प्रकाश मोइंडा के साथ ही निर्देशन में ये सभी पदाधिकारी शहर में मोहन कॉलोनी चौराहे पर पहुंचे और मोदी सरकार के खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन किया गया। यूथ कांग्रेस के पदाधिकारियों ने मोदी सरकार के खिलाफ नारेबाजी भी की और देश में लगातार बढ़ रही महंगाई और पेट्रोल, डीजल और रसोई गैस के दाम को देखते हुए लगातार जो ये बढ़ोतरी जारी है उसको लेकर आम जनता परेशान हो चुकी है, जिसके चलते आज यूथ कांग्रेस ने ये विरोध प्रदर्शन किया है। आपको बता दें कि प्रकाश मैढ़ा यूथ कांग्रेस अध्यक्ष ने बताया है कि आज यूथ कांग्रेस द्वारा देश में लगातार बढ़ती महंगाई को लेकर विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। 5 राज्यों में 3 महीने तक चुनाव थे, तब तक केंद्र सरकार ने पेट्रोल, डीजल या रसोई गैस में दाम नहीं बढ़ाए, लेकिन जैसे ही चुनाव होने के बाद सरकार ने दाम बढ़ा दिए हैं। मोदी सरकार ने लूटो और खजाना भरो यह नीति अपनाकर देश की जनता पर महंगाई की मार डाल दी है।
अगली खबर झुंझुनू से है, जहां झुंझुनू जिले के पूर्व विधायक श्रवण चौधरी के बयान के बाद अब BJP को भी बोलने का मौका मिल गया है। इसके एक वीडियो में पूर्व विधायक श्रवण चौधरी कांग्रेस सरकार के मंत्री और सीएम सलाहकारों पर ही टिप्पणी करते नजर आ रहे हैं। इस वीडियो में श्रवण चौधरी का दर्द छलक रहा है। दरअसल चौधरी ने परिवहन मंत्री ब्रजेश ओला का नाम लेते हुए कहा कि जिन्हें पायजामे का नाड़ा नहीं बांधना आता उन्हें सरकार में मंत्री बना दिया गया। उन्होंने कहा कि जिले के 2 विधायकों को सीएम सलाहकार बना दिया गया है, ये क्या मुख्यमंत्री को सलाह देंगे? इस बयान को लेकर अब BJP प्रवक्ता और विधायक रामलाल शर्मा ने कहा कि कांग्रेस के अंदर अंदरूनी कलह अभी भी चल रही है। कांग्रेस भले ही चाहे कितने ही दावे कर ले कि कांग्रेस के भीतर सब कुछ ठीक है, लेकिन जिस तरह से झुंझुनू के पूर्व विधायक श्रवण चौधरी का यह वीडियो सामने आया है, इससे कांग्रेस की अंदरूनी कलह साफ नजर आ रही है। आने वाले समय में कांग्रेस के लिए स्थिति और भी ज्यादा विस्फोटक होने वाली है। और राजस्थान के उदयपुर की सवीना थाना पुलिस ने रविवार को एक बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया है। पुलिस ने अपनी कार्रवाई में रात के अंधेरे में भगवा ध्वज लगे मकान पर पथराव करने के मामले में महज 4 घंटों के अंदर खुलासा कर दिया है। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए पथराव करने के आरोप में 7 आरोपियों को डिटेन किया। दरअसल उदयपुर शहर के माहौल को बिगाड़ने के लिए इसी उद्देश्य से सवीना थाना क्षेत्र में रोशन कॉलोनी में बीती रात को कुछ असामाजिक तत्वों ने भगवा ध्वज लगे भंवरलाल पिता भेरूलाल कलाल के मकान पर पत्थर फेंके थे। हालांकि रात के अंधेरे में हुई इस घटना के बारे में मकान भंवरलाल को इसकी घटना के बारे में पता नहीं चला, लेकिन घर में लगे और इलाके में लगे बाकी सीसीटीवी कैमरे की फुटेज को खंगाला गया। तो वहीं रात के अंधेरे में कुछ बदमाश पीड़ितों के घर पहुंचे और पथराव करते हुए फुटेज में साफ दिखाई दे रहे हैं। इस दौरान मुखबिर और गोपनीय सूत्रों से पुलिस को पत्थरबाजी के बारे में ठोस जानकारी मिली। जानकारी के आधार पर पुलिस ने कार्रवाई की और पत्थरबाजी में शामिल 7 आरोपियों को डिटेन किया गया। और आपको बता दें कि आरोपियों से इस वक्त पूछताछ भी की जा रही है। और अब खबर है राजस्थान के बारां जिले से, जहां पर अटरू क्षेत्र के कवाई में अडानी पर पावर प्लांट के पास इलाके में पैंथर का मूवमेंट देखने को मिला है। यहां पर आपको बता दें कि वन विभाग के अधिकारियों द्वारा पैंथर को पकड़ने के लिए बनाए गए प्लान अब तक विफल होते नजर आए। हालांकि विभाग की टीम लगातार सर्च अभियान चलाकर पैंथर पर निगरानी कर रही है। साथ ही आसपास के इलाके से लोगों से सावधानी बरतने की भी अपील की जा रही है। रेंजर प्रेम नारायण भारद्वाज ने बताया है कि पैंथर का मूवमेंट अभी भी जहां पर है वहां पिंजरा रखवा दिया गया है। तो वहीं आसपास 50 मीटर के दायरे में देखने को मिल रहा है ये मूवमेंट। और अब वन विभाग के कैमरों में भी पैंथर घूमते हुए देखा जा सकता है, जो पिंजरे के आसपास चक्कर लगाकर वापस अपने ठिकाने पर निकल जाता है। दरअसल पैंथर द्वारा जंगल में शिकार करने से इनकार किया जा सकता है। वन विभाग की टीम पूरी मुस्तैदी के साथ अब सर्च अभियान चला रही है और पैंथर की निगरानी की जा रही है और साथ ही लोगों से सावधानी बरतने की भी अपील की गई।
तो वहीं प्रदेश में भीषण गर्मी का सितम जारी है और इसी के साथ ही उमस भी भर चुकी है। पिछले करीब एक हफ्ते से दिन और रात में तापमान में लगातार बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है। प्रदेश के सभी जिलों में दिन का पारा 40 डिग्री के पार पहुंच चुका है, तो वहीं करीब आधा दर्जन जिलों में दिन का तापमान 43 डिग्री के पार पहुंच गया है। तो वहीं दूसरी ओर दिन का तापमान भी करीब सभी जिलों में 20 डिग्री के पार दर्ज किया जा रहा है। बीती रात भी प्रदेश के करीब सभी जिलों में रात के तापमान में हल्की बढ़ोतरी दर्ज की गई। बीती रात के तापमान में करीब 1 डिग्री तक ये बढ़ोतरी दर्ज की गई है। हालांकि करीब एक दर्जन जिलों में रात के तापमान में हल्की गिरावट होने से लोगों को गर्मी से राहत मिली है। बीती रात की अगर बात की जाए तो 27.1 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जो है बाड़मेर में रहा, जिसके साथ ही बाड़मेर की ये सबसे गर्म रात दर्ज की गई। और इसी के साथ ही राजधानी जयपुर में भी बीती रात का तापमान 24 डिग्री दर्ज किया गया है। और Rajasthan के डूंगरपुर जिले की पुलिस ने पालवाड़ा फला बलिया में 200 रुपए के बंटवारे को लेकर चाचा की हत्या करने के आरोपी भतीजे को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने आरोपी से पूछताछ की और घटना 30 मार्च की बताई जा रही है, जिसमें पत्थरों से भतीजे ने अपने ही चाचा की हत्या कर दी। दरअसल सदर थानाधिकारी हजारीलाल मीणा ने बताया है कि 30 मार्च को पालवाड़ा फला बलिया में हत्या की यह वारदात हुई। अश्विन फनात के रिपोर्ट के आधार पर यह बताया गया है कि आपको उसके पिता शंकरलाल फनात ने होली पर देवाल सतियाल फला निवासी सोहनलाल फनात से 6000 रुपए बकरी खरीदी थी और इस दौरान आपको बता दें कि ये बकरा खरीदा गया था 6000 रुपए में और 30 मार्च को उसका पिता शंकरलाल, आरोपी भतीजा शांतिलाल और 4 लोग उनके साथ मौजूद थे। 6000 रुपए देने के लिए देवल सतियाल फला गए थे और इसके बाद बकरे के खरीदा गया, बकरे के मालिक को पैसे दिए गए, शंकरलाल को 200 रुपए वापस दिए गए थे। ऐसे में बख्शीश में मिले रुपए के बंटवारे को लेकर चाचा शांतिलाल पुत्र खातू फनात ने उसके पिता शंकरलाल के साथ झगड़ा कर लिया। 4 लोगों में 200 रुपए के बंटवारे को लेकर ये विवाद शुरू हुआ। किसी के हिस्से में 50-50 रुपए ही आए, तो वहीं इस पैसे के बंटवारे को लेकर कोलरा का तालाब पालवाड़ा में शांतिलाल के उसके पिता शंकरलाल को पत्थरों से मारा गया, जिसमें वो गंभीर घायल हो गया। छानबीन के दौरान पुलिस ने आरोपी शांतिलाल को गिरफ्तार कर लिया है और अब आरोपी शांतिलाल ने पूछताछ में रुपए के बंटवारे को लेकर मारपीट करने की घटना कबूल कर ली है। पुलिस ने फिलहाल उससे पूछताछ की और इस मामले पर आगे की कार्रवाई की जा रही है।
तो वहीं Rajasthan के बांसवाड़ा पुलिस ने 6 दिन पहले ही हुई एक युवक की हत्या का खुलासा कर दिया है। हत्या के 2 आरोपियों को पुलिस ने जयपुर से गिरफ्तार किया। दोनों ही आरोपी मृतक के दोस्त बताए जा रहे हैं। आरोपियों ने मृतक के शरीर पर 10 बार चाकू मारकर हत्या कर दी। बांसवाड़ा शहर के आंगनबाड़ी की बात बता दें आपको कि अंबावाड़ी क्षेत्र में 29 मार्च की रात को हुए ब्लाइंड मर्डर केस का खुलासा कोतवाल थाना पुलिस ने किया। इंदिरा कॉलोनी निवासी 24 साल के समीर खान की हत्या के आरोप में उसके ही साथ काम करने वाले कालिका माता क्षेत्र के निवासी अजय पुत्र रामू भोई और मीतराज सिंह पुत्र दीपेश सिंह को जयपुर से गिरफ्तार किया गया। पुलिस के अनुसार आरोपी अजय को आशंका थी कि समीर और उसकी पत्नी के बीच संबंध हैं, जिसके चलते उसने अपने साथी के साथ मिलकर इस वारदात को अंजाम दिया है। आरोपियों ने मृतक के शरीर पर 10 बार चाकू से वार किया और उसकी हत्या कर दी। पुलिस को इन आरोपियों की तलाश थी और सुराग के आधार पर इस वारदात स्थल पर मिले चश्मे के आधार पर पुलिस ने छानबीन को आगे बढ़ाया, जिसके बाद पुलिस ने चश्मे के बारे में पूछताछ शुरू की। तो वहीं अजय भोई का होना सामने आया इस मामले में और फिर पुलिस ने तफ्तीश को आगे बढ़ाया और आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। बढ़ेंगे अगली खबर की ओर। डूंगरपुर जिले से खबर सामने आ रही है, जहां दोवड़ा थाना क्षेत्र में खेतों में काम पर गई एक नाबालिग को चाकू दिखाकर अपहरण करने के बाद घर में बंधक बनाकर दुष्कर्म के वारदात को अंजाम दिया गया। दरअसल दुष्कर्म की एक घटना में आरोपी के माता पिता समेत 4 आरोपियों ने सहयोग किया। तो वहीं दोवड़ा थाना पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू की, जिसके बाद डूंगरपुर जिले के दोवड़ा थाने में थानाधिकारी कमलेश चौधरी ने बताया है कि नाबालिग पीड़िता ने रिपोर्ट दर्ज करवाई। रिपोर्ट में पीड़िता ने बताया कि 31 मार्च को वो अपने खेतों में सिंचाई के काम के लिए गई थी। उसी समय देवकी निवासी शख्स ने खेतों में उसे अपहरण किया और इस दौरान दीपक ने चाकू दिखाकर उसे धमकाया भी। साथ ही आपको बता दें, लड़की ने आगे बताया है कि इसके बाद दीपक उसे जबरन बाइक पर बिठाकर अपनी मौसी के घर ले गया। दीपक ने मौसी के घर पर उसे कमरे में बंद कर दिया। तो वहीं आरोपी का उसके पिता भैरा भगोरा और मां हाजू भगोरा और जयंतीलाल पुत्र सोमा भगोरा ने साथ भी दिया। मौसी के घर पर आरोपी दीपक ने उसके साथ जबरन दुष्कर्म किया। साथ ही घटना के बारे में किसी को बताने पर उसे जान से मारने की धमकियां भी दी गई। तो वहीं इसका पता नाबालिग पीड़िता के परिवार को लगा, जिसके बाद वो सब मौके पर पहुंच गए और आरोपियों के कब्जे से बेटी को छुड़ाकर घर ले आए। जिसके बाद पुलिस को इस मामले की जानकारी दी गई और इस मामले की जांच अब STSC cell की DSP Manoj Samariya की ओर से की जा रही है। आपको बता दें कि DSP इस घटना को लेकर संदिग्ध नजर आए और आपको बता दें कि उन्होंने घटनास्थल की तस्दीक करने के लिए नाबालिग को अपने साथ ले गए और बयान दर्ज किया। आपको बता दें, नाबालिग की मेडिकल जांच भी करवाई जाएगी।